गरंटी से 70 की 70 सिटे आमादी पार्टी को मिलेगी दिल्ली बोले केजरिवाल फिर से तरविंद केजरिवाल ने दिल्ली के जंतर मंतर पर जंता की आदालत यहाँ पर पूरी तरीकी से लगाई है और ऐसे में जंता जो है वो काफी ज़्यादा संक्या में यहाँ पर पहुच गई है और एक साथ भारत माता की जैपरियां पर नारे भी लगाए जा रही है और हर तरफ आप जहां जहां लेकिन इसकिर्फ आपको आप नाजवित ही तिखाई देंगे हाला कि जंता की अदालत में आब आदनी पार्टी के इस तमाम इधायक, मंतिनी सब को इस पोज़ूद है लेकिन यहाँ पर यह लोगों से जानने की कोशिस करेंगे यह कैसे देखते हैं क्या कहेंगे आप जंता की अदालत को लेके अर्विंद केजरवाल को लेके जंता की अदालत में आज हम सभी लोग यहाँ पर आए हुए और केजरिवाल ने जिस तरीके से आगे आके घोस्रा की कि अगर हमने इमांदारी से काम किया है आपके लिए तो आप हमें अगले तीन-चार महिने में होने वाले इलेक्शन में जिता होगे तो मैं दुबारा सियम की कुर्सी पर बैठाउंगा अगर आपको लगता है कि मैंने व्रस्ताचार किया है तो हमें ओट मत देना और हमें कुर्सी से हटा देना यह आप तक बड़ी बात है आप मेरा नहीं आप देखो यहां पर कितनी ज्यादा संक्या में पब्लिक आई है और यह इस बात की मुहन लगा रही है कि हमारा अरविंद केजरिवाल इमान दार है आज तक के दियास में ऐसी कोई भी पार्टी नहीं और ऐसा कोई नेता नहीं हुआ जिसने काम पर वोट मांगा हो पहले हमने काम पर वोट मांगा जन्ता ने हमें बंपर सीटे दी और इस बार हमारी मांदारी हम अपनी मांदारी केजरिवाल जी अपनी मांदारी पर वोट मांग रहे है और इस बार गारंटी से 70 की 70 सीटे आमाधी पाड़ी जीतेगी और इतना मतलब इतिहास हमेशा आमाधी पाड़ी ने पाड़ी ने पाड़ी देश में ऐसा कोई और दूसरा नेता नहीं है जो ये कह दे कि मेरे काम पे वोट देना आजकल तो धरम पे नाम पे किसके नाम पे वोट होता है लेकिर अनविन जी है कि एकला होते ऐसे नेता है वो काम के नाम पे वोट मांगते है और वो पूरी तरह से इमांदार है क्या कहेंगे जंता की अदालत को यह कहेंगे जंता का फैसला आपके सामने जंता जिस तरीके से यह पोचिए यह तो अभी आज चुनाओ करा लो आज तैयार है अगर तो आप इन नॉंबर में चुनाओ करा के दिखाओ सत्तर की सतर सीटे हम आद्मी पार्टी को मिलेगी कि अगरे काम किया जंता के लिए यह उस जंता की वो जंता जनता की वो आप एक मैला पत्रकार हो आप जाके बस में बैटो आपके टिकट रही मांगेगा कंडेक्टर आप फिरी हो इस देश की मैला सक्टी हो आप और आपको तो खुस होना चाहिए कि मैला सीम बनके आई आपके बीच में लेकिन अर्विंद केजर्यवाल की जंक्ता अदालत पर क्या कहेंगे क्या उन्होंने इमांदारे से काम हारेक्ट경 की इमांदार हो फिसना अभनेवाल इंयान केलिवाल और लौम Standards प्राहु प्रसका लिएματα हो एक कुछ दीन के अंदर उने श्विटारिए कि अजिए टीम्छ थाकत दीतन के करते हैं उनके लिए सब कुछ आजाज है क्यों करते हैं काम के दम पर बोर्ट मांगने वाला एक पहला नेता है वो जाती वाद पर बोर्ट नहीं मांगता है हमें आमाधी पार्टी की केजरिवाल की नीतियों का फैर्दा मिला पहली पार कोई ऐसा नेता आया है जिसने फाइदा डिरेक्ट पब्लीक को दिया ना की अपनी जैब बरी देखिए आम पब्ली जो कह रही है केजरिवाल हमारे दिल में बस्ती है और फिर से उजन्दा में आएंगे हमारे जिसने फाइदा बादे इस तमाम नरीखे का उसा यहां पे पेजिदा बादे जन्दा मतल देए जन्दा जालत के बादन से जो संगेश अर्विद केज्रिवाल दिल्ली के जन्दा को देना चाहा रहे है वो साब तोर पर ठिखाई भी देरा और जिक्री कर सी आखिर जन्दा में नयाके बादे चायो के एंदि अच्या करना में बादन क papel के बादन Walanda और एंधिकि के